एजुकेशन सिटी कोटा से एक बार फिर आई दुखद भरी खबर। बिल्डिंग की नवी मंजिल से कूदकर छात्रा ने की खुदकुशी। एमपी की रीवा की रहने वाली छात्रा बागीशा तिवारी NEET की परीक्षा के रिजल्ट के बाद से ही चल रही थी तनाव में। बुधवार देर शाम को अपनी बिल्डिंग से लगाई छलांग। जवाहर नगर इलाके में अपने भाई और मां के साथ रह रही थी छात्रा बागीशा। मृतक छात्रा बागीशा के शव को रखवाया एमबीएस अस्पताल के मोर्चरी में। पिता के कोटा पहुंचने के बाद पुलिस करवाएगी पोस्टमार्टम।
पता चला कि शाम को 4:30 बजे के आसपास एक बच्ची थी जो गिर गई, कूद गई और उसकी डेथ हो गई। पर लोग लेके हॉस्पिटल जब तक गए तब तक उसकी डेथ हो गई। सिर्फ इतना ही पता है, मध्य प्रदेश की लड़की थी ये।
ये इस तरह की घटनाएं बढ़ रही में पेरेंट्स को कहीं ना कहीं।
सबसे मेन पेरेंट्स को, बच्चों को काउंसलिंग करने की ज़रूरत है। बच्चों को आजकल उन्हें कहते हैं पेन नहीं लेना चाहता, कोई बच्चा पेन नहीं लेना चाहता है। उनको लगता है ना हमने ही उनको पैम्पर किया है, हर चीज़ पका के ऐसा बिल्कुल दे दिया है कि उनको ज़रा सा भी कोई प्रॉब्लम आती है। अभी फर्स्ट ईयर 12th के संग उसने दिया था, जिसका पास बहुत टाइम था, 17-18 साल की उम्र रही होगी और अच्छा कर सकती थी। पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मैं नहीं कह सकती। लोग कहते हैं पेरेंट्स डांटते हैं, पेरेंट्स तो डांटेंगे ना, वो भी तो हम यहाँ 20,000 रुपये महीना दे रहे हैं, अपनी सारी वहाँ पे फैमिली सब कुछ छोड़ के बच्चे को लेके रह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा गुस्सा तो हमें भी आएगा ना अगर चीज़ें नहीं होंगी तो।
आप कहाँ से?
मैं लखनऊ यूपी से।
तो आप बच्चे के पास में रहते थे?
हाँ, मैं साथ में रहती हूँ, मैं पिछले 2 साल से हूँ साथ में।
कैसा व्यवहार था?
आपके बच्चे की किसकी तैयारी करी है बच्चे आपके बेटा?
बेटा है मेरा, वो भी NEET का तैयारी कर रहा है।
कैसा व्यवहार था बच्ची का?
व्यवहार लोग, मैं तो नहीं जानती हूँ, पर लोग बता रहे हैं उसके अड़ोस पड़ोस के कि अच्छा व्यवहार था, बहुत अच्छी प्यारी लड़की थी। ये सब देखिए क्विकली होता है, एक सेकंड में माइंड में कुछ ऐसा आता है और बच्चा एकदम समझ नहीं पाता है उस चीज़ को।
तो इसकी मम्मी के साथ रहती थी, किसके साथ रहती है रीवा?
नहीं, मम्मी के संग और एक भाई के साथ रहती थी, लेकिन मुझे इसके अलावा मतलब क्या है कहाँ है कुछ नहीं पता, क्योंकि मुझे खुद 6:30 बजे पता चला, लोगों से पता चला बाहर निकलने पे। 4 बजे टाइम भी ऐसा होता है ना कि इसमें गर्मी में लोग और एसी सारे चल रहे हैं, आवाज़ भी बहुत कम आती है। तो ये है।
नाम बताइए आपका।
मेरा नाम Sujata है।